vrindavan वह भूमि है जहां भगवान कृष्ण ने अपना बाल जीवन बिताया था। इसे प्रेम की भूमि भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ भगवान कृष्ण और राधा के बीच के पवित्र प्रेम के किस्सों से भरी कई गाथाएं हैं। श्री कृष्ण जन्मभूमि के पास एक बेहद अद्भुत धाम है, जिसे हम nidhivan के नाम से जानते हैं। हो सकता है आप में से बहुत से लोग nidhivan गए भी हों और जो नहीं गए उन्होंने nidhivan के बारे में सुना जरूर होगा। nidhivan को दुनिया के सबसे रहस्यमय जगहों में से एक माना गया है। nidhivan के अंदर एक rang mehal भी है। दावा होता है कि जब rang mehal को खोला जाता है तो वहां श्री कृष्ण की मौजूदगी के निशान मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं nidhivan के रहस्यों के बारे में। मान्यता है कि nidhivan में भगवान श्री कृष्ण एवं राधा आज भी अर्धरात्रि के बाद रास रचाते हैं। रास के बाद nidhivan परिसर में स्थापित rang mehal में शयन करते हैं। rang mehal में आज भी प्रसाद प्रतिदिन रखा जाता है। शयन के लिए पलंग लगाया जाता है। सुबह बिस्तरों के देखने से ये प्रतीत होता है कि यहाँ निश्चय ही कोई रात्रि विश्राम करके आया तथा प्रसाद भी ग्रहण किया है। लगभग दो ढाई एकड़ क्षेत्रफल में फैले nidhivan के वृक्षों की खासियत ये है कि इनमें से किसी भी वृक्ष के तने सीधे नहीं मिलेंगे तथा इन वृक्षों की डालियां नीचे की ओर झुकी तथा आपस में गुथी हुई हैं। nidhivan परिसर में ही संगीत सम्राट एवं ध्रुपद के जनक श्री स्वामी हरिदास जी की जीवित समाधि, rang mehal, बांके बिहारी जी का प्राकट्य स्थल, राधा रानी बंशी चोर आदि दर्शनीय स्थान है। nidhivan दर्शन के दौरान vrindavan के पंडे पुजारी गाइड द्वारा nidhivan के बारे में जानकारी दी गई है कि nidhivan में प्रतिदिन रात्रि में होने वाली श्री कृष्ण की रासलीला को देखने वाला अंधा, गूंगा, बहरा, पागल और उन्मादी हो जाता है, ताकि वो इस रासलीला के बारे में किसी को बता न सके। इसी कारण रात्रि आठ बजे के बाद पशु पक्षी परिसर में दिन भर दिखाई देने वाले बंदर, भक्त, पुजारी इत्यादि सभी यहाँ से चले जाते हैं और परिसर के मूल्य द्वार पर ताला लगा दिया जाता है। उनके अनुसार यहाँ जो भी रात को रुक जाता है वह सांसारिक बंधन से मुक्त हो जाता है और जो मुक्त हो गए हैं उनकी समाधियां भी परिसर में ही बनी हुई है। इसी के साथ गाइड का यह भी कहना है कि nidhivan में जो सोलह हजार आपस में गुथे हुए वृक्ष हैं वही रात में श्री कृष्ण की सोलह हजार रानियां बनकर उनके साथ रास रचाती हैं। रास के बाद श्री राधा और श्री कृष्ण परिसर के ही rang mehal में विश्राम करते हैं। सुबह साढ़े पाँच बजे rang mehal का पट खुलने पर उनके लिए रखी दातुन गीली मिलती है और सामान बिखरा हुआ मिलता है, जैसे कि रात में कोई पलंग पर विश्राम करके गया हो। nidhivan में प्रवेश करने पर सबसे पहले दाएं हाथ की ओर ललिता कुंड है। इस कुंड के बारे में ये कहा जाता है कि एक रात्रि जब भगवान गोपियों के साथ रास कर रहे थे तभी कुछ गोपियों को प्यास लगी, अतः भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बंशी से यह कुंड खोदा और पानी पिलाकर उनकी प्यास बुझाई। यह प्रसिद्धि है कि यहाँ के तुलसी के पेड़ अलौकिक है, जो रात्रि में गोपी रूप में परिणत होकर श्री कृष्ण के साथ रास क्रीड़ा करते हैं और दिन में पुनः वृक्ष बन जाते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को vrindavan के nidhivan के रहस्यों के बारे में ये मेरा वीडियो कैसा लगा नीचे comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।